Hello guys, welcome back to my channel. Thank you so much for watching my last video. Seriously, कल के वीडियो में मुझे बहुत अच्छा रिस्पॉन्स मिला। Thank you, thank you so much. So कल के वीडियो का एक बार रिवीजन कर लें। कल का क्या टॉपिक था? Difference between business, commerce and trade. Trade क्या था? Buying and selling of goods and services. And commerce वो भी buying and selling of goods and services है, लेकिन उसमें एक्टिविटीज क्या इंक्लूड हो जाती हैं? Transportation, insurance, banking etcetera. And banking क्या था? ऐसी इकोनॉमिक एक्टिविटी जो मनी से रिलेटेड काम करे, जो प्रॉफिट अर्न करने के लिए की जाए एक्टिविटी, उसे बिजनेस कहते हैं। जब ट्रेड और कॉमर्स मिल जाए तो उसको क्या बोलेंगे? बिजनेस। ये कह सकते हैं बिजनेस का सबसेट है trade and commerce. So I hope आपको बिजनेस समझ में आ गया होगा। सो, आज के टॉपिक पे चलें। So as you see in my thumbnail कि आज का टॉपिक क्या है? History of commerce. सो मैं अपने पीपीटी के थ्रू आपको एक्सप्लेनेशन करूंगी। पहले मैं बताऊंगी व्हाट इज कॉमर्स, एक बार और छोटा सा रिवीजन करेंगे, उसके बाद हम हिस्ट्री ऑफ कॉमर्स की तरफ मूव ऑन करेंगे।
So let's today's topic. Topic is on history of commerce. History of commerce करने से पहले पहले हम ये देखेंगे कि व्हाट इज कॉमर्स। हम थोड़ा सा रिकॉल करेंगे व्हाट इज कॉमर्स, फिर हम हिस्ट्री ऑफ कॉमर्स पे आएंगे। सो व्हाट इज कॉमर्स और what meaning of commerce. Commerce includes all those activities in the collection and distribution of goods from the producer to the final consumer at the right place at the right time. क्या है कॉमर्स? कॉमर्स एक ऐसी एक्टिविटी है जो कलेक्शन एंड डिस्ट्रीब्यूशन करता है from producer to consumer at the right time at the right place. Take an example, producer क्या हुआ? जो हमारा प्रोडक्ट बनाता है। एक सॉफ्ट ड्रिंक का ही एग्जाम्पल ले लें हम कि किसी प्रोड्यूसर ने सॉफ्ट ड्रिंक बनाई और कहीं रिटेलर पे बेची। सो, हम शॉप पे गए एज अ कंज्यूमर, हम गए, हमने वो कोल्ड ड्रिंक परचेज की एंड उसको कंज्यूम किया। तो क्या हुआ, हम एक प्रोड्यूसर ने प्रोड्यूस की एंड एज अ कंज्यूमर हम हमने वो कोल्ड ड्रिंक कंज्यूम की। So this is commerce. So let's start today's main topic, history of commerce. Commerce was commenced with the growth of barter system. Barter system means when goods were exchanged with goods. In ancient time, many kings or head of the states launched metal coins which were accepted as a medium of exchange to stop the confusion of exchange created by the barter system.
अब पहले ये समझते हैं कि बार्टर सिस्टम क्या है। आई होप आपने फिफ्थ सिक्स क्लास में, सेवेंथ एंड क्लास में कोई से भी बार्टर सिस्टम का मीनिंग समझा था। बार्टर सिस्टम क्या होता है? एक गुड्स को एक्सचेंज करने के लिए दूसरा गुड्स देना। इट मीन्स कि वहाँ पे मनी का कोई भी ट्रांजैक्शन यूज नहीं होता। वहाँ पे क्या होता है, एक गुड्स का एक्सचेंज होता है दूसरे गुड्स में। तो इससे आपको समझ में आ गया होगा कि पहले के टाइम पे मनी नहीं होता था। टेक एन एग्जाम्पल, ए और बी नेबर्स हैं, ए के पास दाल है, बी के पास राइस है। तो ए ने दाल बी को दी, बी ने ए को राइस दिया, तो इससे ये क्या हुआ, इट्स अ बार्टर सिस्टम। लेकिन बार्टर सिस्टम से, लेकिन बार्टर सिस्टम से क्या होने लगा था कि कंफ्यूजन क्रिएट होना था। जैसे आज हम एग्जाम्पल लें तो राइस की अगर हम वैल्यू देखें, प्राइस देखें तो कम है एज कंपेरिजन टू दाल, या दाल का मतलब वाइस वर्सा है, ठीक है। तो उससे ना बहुत कंफ्यूजन क्रिएट होने लगे थे। तो ऐसे में उस टाइम के जो महाराजा किंग्स थे, हेड ऑफ द स्टेट्स थे, उन्होंने मेटल कॉइन्स लॉन्च किए। उन्होंने क्या किया, बोले बार्टर सिस्टम से अच्छा है कि हम मेटल कॉइन्स लाएं, उसके बदले में हम सामान खरीदें। तो ऐसा मेन पर्पस क्या था कि जो कंफ्यूजन क्रिएट हो रहा है बार्टर सिस्टम से, वो मनी के कॉइन्स से कंफ्यूजन क्रिएट ना हो। इसलिए तो ऐसे कॉमर्स कमेंस्ड हुआ था with the growth of barter system. So now the major change in commerce came with the following development. क्या हुआ था, जब ये जब कॉइन्स आए थे तो उसके साथ साथ कुछ सिस्टम्स, कुछ डेवलपमेंट हुए थे, such as first one is indigenous banking system, second one is rise of intermediaries, third transport, then trading community and merchant corporation. आज मैं Indigenous Banking System कराऊंगी, देन उसके बाद ये 3-4 पॉइंट्स नेक्स्ट सेशन में कराऊंगी। So let's start what is indigenous banking system. So what is indigenous banking system? Indigenous banking system are those individual or private firm who receives deposit and lend money or deal with funds. क्या होता था उस टाइम पे, ये फर्स्ट बैंक आई थी Indigenous Banking System, जिसको मनी लेंडर भी कहते हैं और अगर आप हिंदी में बोलेंगे तो उसको साहूकार भी बोलेंगे, जो कलेक्ट करती थी मनी फ्रॉम जनरल पब्लिक और ग्रांट लोन भी देती थी जिन नीडी पर्सन्स को लोन की ज़रूरत होती थी उनको पैसा भी देती थी। ये नॉर्मली ये बैंक Indigenous Bank आज भी कहीं ना कहीं विलेजेस एंड स्मॉल टाउन में आज भी मिलेंगे। ये perform combined function of trending, trading and banking activities.
फीचर्स क्या थे इंडिजिनियस बैंकर्स के? कि इंडिजिनियस बैंकर उस टाइम पर जब एशियन टाइम पे इन्होंने पूरा इम्पॉर्टेंट प्लेस ऑक्यूपाई कर लिया था, occupy an important place in Indian money market. ये रूरल एरिया में बहुत पॉपुलर थे। इवन आज भी कहीं ना कहीं स्मॉल टाउन या विलेजेस में आज भी ये पॉपुलर है। Finance the internal trade. Internal trade मैंने कल क्या बताया था, इंटरनल ट्रेड जो होता है जो विद इन दी ऑर्गेनाइजेशन या विद इन दी विलेजेस, अगर हमको किसी को पैसा देना है या पैसा लेना है तो वो विद इन दी विलेज या विद इन द स्मॉल टाउन में हो जाता है। The next and last features of indigenous banker is the activity start declining from the day when joint stock start growing. जैसे उस टाइम पे क्या हुआ था, जैसे State Bank of India, Punjab National Bank जब ये आने लगी तब इनकी वैल्यू कम होने लगी। क्यों वैल्यू कम होने लगी? बिकॉज क्योंकि इंडिजिनस बैंकर्स जो थे कहीं ना कहीं इनके डीमेरिट्स भी बहुत थे। अभी हम आगे पढ़ेंगे कि इनके मेरिट्स क्या थे, डीमेरिट क्या थे। So let's start merits of indigenous banking system. The first one is credit to small trader, मतलब स्मॉल ट्रेडर्स को भी ये लोग उधारी, क्रेडिट मतलब उधार देना, लोन देना, तो स्मॉल ट्रेडर्स को भी ये लोग उधार दे देते हैं। नेक्स्ट वन एग्रीकल्चर, एग्रीकल्चर जो खेती बाड़ी वाले लोग होते हैं उनको भी ईजिली क्रेडिट दे देते थे, वो लोन दे देते थे। प्रोवाइड फ्लेक्सिबल क्रेडिट, मतलब कि ये फ्लेक्सिबिलिटी थी। फ्लेक्सिबिलिटी क्या कि जैसे आज हमें होम लोन लेना हो या, अ, कोई स्टडी लोन लेना हो तो हमें पूछा जाता है कि आपको लोन चाहिए किस चीज़ के लिए, किस परसेंटेज पे। पर उस टाइम पे क्या होता था, आपको कोई भी लोन चाहिए वो कभी नहीं पूछते थे आपको होम लोन लेना है, एक्स वाई जेड के लिए लोन लेना है, बस वो बहुत फ्लेक्सिबल थे। आप गए, आपने बोला मुझे फ-, अ, लोन चाहिए, वो आपको दे देते थे। So next is give loan to small unit. Take an example, जैसे आजकल क्या होता है, जैसे कोई स्मॉल बिजनेस करना, जैसे विलेजेस स्मॉल टाउन में क्या होता है, पापड़ का बिजनेस स्टार्ट करना है या कोई क्राफ्ट का बिजनेस स्टार्ट करना है, तो आपको वो लोन ईजिली दे देते हैं वहाँ पे। And the last and very nice merit या मेरिट्स को एडवांटेजेस भी बोलते हैं कि उन्होंने हमेशा कस्टमर के साथ रिलेशन हमेशा अच्छे बना। जैसे आजकल क्या होता है, बैंक लोन जो एक्सिस बैंक होती है, एच डी एफ सी बैंक, जैसे वो लोग अपने कस्टमर के साथ रिलेशन अच्छे बनाते हैं, वैसे इंडिजिनस बैंक भी अपने कस्टमर के साथ रिलेशन हमेशा अच्छे बनाते हैं। नाउ अब हम डीमेरिट्स पढ़ेंगे कि क्या होते हैं।
Now understand what is demerit of indigenous banking system. First one is old method of doing business. Indigenous banking system क्या होता था, बहुत पुराना उनका टाइप था बिजनेस करने का, और इनका सबसे ज़्यादा वो था कि हाई रेट ऑफ रिटर्न पे, टेक एन एग्जांपल, अगर मैं उनके पास लोन लेने गई तो वो हमें बहुत हाई रेट पे इंटरेस्ट देते थे, और जब मैंने अगर कोई डिपॉजिट किया उसके बदले में मुझे बहुत कम इंटरेस्ट पे मिलता था। नेक्स्ट, लैक, लैक ऑफ ऑर्गेनाइजेशन, वहाँ का कोई पॉलिसीज़ नहीं थी, कोई सिस्टमेटिक वे नहीं था, कोई मैनेजमेंट नहीं था, बस कोई भी चल रहा है जैसे चल रहा है। Next, taking high rate of returns, जो मैंने आपको बताया। डूइंग फ्रॉड, यहाँ पे कोई पॉलिसीज़ नहीं है, एज आप देख रहे हो नेक्स्ट पॉइंट में नो रूल्स एंड पॉलिसीज, यहाँ पे आपके साथ फ्रॉड भी कर लेते थे क्योंकि विलेजेस के थे, स्मॉल टाउन के थे, उनको समझ में नहीं आता था कि अगर आपका टेक एन एग्जाम मुझे इंटरेस्ट में वापस दस हज़ार मिल लेते, उन्होंने मुझे आठ हज़ार दिए, मेरे दो हज़ार कहाँ गए मुझे नहीं पता, और ना वो लोग मुझे वो कैलकुलेशन बताते थे, तो वो लोग फ्रॉड भी करते हैं। इस बैंकिंग सिस्टम में ऑडिटिंग जैसी चीज़ भी नहीं होती थी, जैसे आजकल के बैंक में ऑडिटिंग, टैक्सेबल ये सब चीज़ें होती हैं, पहले के टाइम पे ये सब चीज़ें नहीं होती थी। Now start the functions of indigenous banking system. Functions मतलब कि वो क्या काम करती थी। फर्स्ट है लेंडिंग मनी। मैंने स्टार्टिंग में ही बताया था कि indigenous banking is also known as money lender. Money lender मतलब कि लोन प्रोवाइड करना, फ्लेक्सिबल लोन प्रोवाइड कराना, स्मॉल यूनिट पे लोन प्रोवाइड कराना, etcetera. The next is accepting deposit. Accepting deposit क्या हुआ कि अगर किसी स्मॉल, जिसकी स्मॉल इनकम है या किसी के पास सरप्लस इनकम है छोटा छोटा, एंड वो क्या करता था कि अपने इंडिजियस बैंकिंग को दे देता था एंड हर महीने या कुछ टाइम तक उसको उस रेट ऑफ इंटरेस्ट पे उसको अमाउंट मिलता था। तो फर्स्ट लैंडिंग मनी मतलब मुझे लोन मिलना था। नेक्स्ट है एक्सेप्टिंग डिपॉजिट कि मैं अपना पैसा उनको दे रही हूँ सरप्लस अमाउंट एंड उसके बदले में मुझे इंटरेस्ट मिल रहा है बैंक की तरफ से। The last one is dealing in hundis. Dealing in hundis, hundis मतलब क्या होती है, जिस जो अभी हम मॉडर्न टाइम में जिसको चेक बोलते हैं ना, उस टाइम पे उसको हांडीज बोलते थे। हांडीज चेक के जैसे एक पेपर के फॉर्म में होता था, लेकिन उनकी खुद की लैंग्वेज पे होता था।
So I hope indigenous banking system and history of commerce आपको समझ में आया होगा। एंड अगर आपको नहीं आए please do comment in my comment box, मैं आपके डाउट्स क्लियर करूंगी। So thank you for watching my video and please do share with your friends. Bye bye, thank you.